धम्म सेवा, धम्म सेवक ये नया जो हम एपिसोड स्टार्ट कर रहे हैं इसमें आज हम मोतीलाल आलम चंद्र या मोतीलाल अहिरवार साहित्यकार और तैसिल्दार वो तैसिल्दार भी हैं, साहित्यकार भी हैं और बुद्ध की भासा धम लिपी को पढ़ाते हैं और सखाते हैं तो जो धम की सेवा कर रहे हैं उसके बारे में हम आज यहां चिक्र कर रहे हैं दरसल जितने भी धम की सेवा करने वाले और धम की जो सेवक हैं उनका एक हेक करके जो भी आपके काम के हैं उन लोगों को हम यहां introduce कराएंगे उनके बारे में बताएंगे उनके phone नमबर भी देंगे उनका address भी देंगे ताकि आपको अगर कोछी सीखना है तो अगर सीधे आप phone करके सीख सकते हैं और आपको अगर धम सेवा करनी है या धम सेवा बनना है तो आपको सिर्फ इतना करना है कि जो धमकी सामिकरी है जैसे मैं वीडियो धमकी बनाता हूँ तो आप इन वीडियो को अपनी आवाज में रिकॉर्ट कीजिए थोड़ा आगे बढ़ाईए कोई दिक्कत आती है तो लिखके पूछ लीजिए कि यह दिक्कत आ रही है यह कैसे होगी या यह जो धमकी वीडियो हैं या धमकी पोश्ट है इनको शेयर कीजिए इनको लोगों को गिफ्ट कीजिए या इनको सेव करके रख लीजिए जब आपको अपने बच्चों को सुनानी हो तो सुनाईए इसमें जो हम सिखा रहे हैं आज की समय कि पाली पढ़ो पाली आज में सीखें इसको तो धमकी सेवा जैसे आप कर सकते हैं आपकी चाहे और बाकी आप जो सेवा लेना चाहें उसके लिए ये एपिसोड है मोतीलाल, आलम, चंद्र, तैसिलदार, भोपाल, मध्यपरदेश में हैं साहिट तेकार हैं चार किताबे उनकी आचुकी हैं तीन किताबों का तो सर्फ मैं आपको यहाँ फोटो दे रहा हूँ चौती किताब का मैं जिक्र करूँगा उसका नाम है सांची दानंग सांची दानंग, सांची बहुत बड़ा इस्तूप है मध्यपरदेश के अंदर और सांची की नाम से जाने जाता है वर्ड हैरिटेश है वहाँ आप जिरूर जाईए और महाँ जाके देखिए कि हो कितना बड़ा इस्तूप है, कितना खूसुद है जो पत्तरों पे समाट असोक्डे जितनी भी भासा लिखवाई, लिपी लिखवाई, उसको धम लिपी बोलते है यानि धम लिखवाया और धम लिखवाने के बाद उस लिपी का नाम धम लिपी पड़ा उसको बुद्ध की भासा की पहली लिपी भी बोल सकते है वो सारी के सारी बहुत सिंपल और बहुत अच्छे आप दस वीडियो में सीख सकते हैं पांच में सीख सकते हैं और आपकी जिग्यासा है तो आप मात्र दो वीडियो में भी भासा को सीख सकते हैं मात्र दो दिन के अंदर दो वीडियो में प्रोकि जो मोतिलाल जी हैं उन्हें बहुत सरल और सिंपल वीडियोज बनाए हुए हैं एक वीडियो में यहां उनका ठेच कर रहा हूँ जो आप देख सकते हैं बाकी उनके चैनल पर जाके देख सकते हैं अगर आपको आउशकता हो, तो आप उनसे सीधे contact कर सकते हैं, वो जो सिखाते हैं, उसमें आपको कोई दिक्त आती है, तो आप फॉन करके उनसे सीख सकते हैं, जो सांची दानंग किताब है, वो धमलिपी सिखाती है, तो धमलिपी सीखने के लिए आप सांची दानंग किताब आपको उनसे phone number में मंगाईए या उसका address में यहां देता हूँ, आप address से मंगा लीजिए, तो आप धमलिपी सीखी और सिखाईए, दरसल यह बहुत ज़्यादा interesting है क्योंकि आप जब भी यह हजारों पत्थर जो भिखरे हुए हैं जगे जगे या जिनके photo internet में हैं, जब आप उसमें देखेंगे तो आपको ताज होगा कि वो कितनी सरल भासा में सम्रट असोक ने भगवान बुद्ध को लिखवाया है और अपने राज काज को लिखवाया है, आप उस धमलिपी में अपना नाम भी लिख सकते हैं, जैसे यहां मेरा नाम लिखा हुआ है, टीम 22 का नाम को चला सकते हैं, धमलिपी का फॉन्ट के लिए आप चाहें तो पैसिल्दार साब को फॉन कर सकते हैं, वो आपको वाटसाप पे बेज़ देंगे, या कोई ना कोई लिंक आपको मिल जाएगा, इससे आप अपनी जो पोस्ट हैं, उनको धमलिपी में बना सकते हैं, कुछ ल तरह से पहले लिखते थे, बस वो बदला हुआ है, यानि कैको कैसे लिखते थे, सैको कैसे लिखते थे, चैको कैसे, वो जो अक्षर है, अक्षरों की जो शेप है, वो अलग है, बाकी कुछ अलग नहीं है, ऐसा नहीं है कि उनका जो मतलब है कुछ और है, लिखा वो पाली म यह सारी भासा हैं जितनी भी हैं यह सारी की सारी पाली ही हैं यह पाली भासा ही हम पहले बोलते थे तब उसका नाम पाली नहीं था तब मगदी था असो की था धम की भासा थी असो की भासा थी तो यह भासा कौसली भासा थी भासा आते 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 अभी कुछ समय पहले से इसका नाम हिंदी पढ़ा हुआ है, कोई अंतर नहीं है, इसमें आप बे खौफ हो के बिना डरे ये सोचके हैं कि हम हिंदी ही पढ़ रहे हैं, इस धम लिपी को सीखें, बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है, आप इन से मिलिए, ये धम से रखें, धम की सेवा करते हैं, आप इनकी क्लास लेना चाहें, तो क्लास के लिए अगर 10, 20, 30, 40 इस टुटेंटी खटे हो जाते हैं, तो वहाँ जा भी सकते हैं, और वो आपके पास आ भी सकते हैं, जड़ भी छुटी वगएरा होगी, या जैसा उनका मिलना जुलना होगा, आप उनसे संपर करें, धन्यवाद नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको धम लिपी की बर्ण माला से परिचे करवाएंगे, धम लिपी समराट असोग के सासनकाल में इजाद की गई लिपी है, समराट असोग के पूर्व भासाय तो थी, लेकिन लेखन सरी विच्सित नहीं हुई थी, लेखन का पुक्ता प्रमा हमें समराट असोग के काल से ही, समराट असोग के सासनकाल से ही हमको देखने को मिलता है, समराट असोग के सासनकाल में हमें धेरो अभी लेक भारत वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व बर्तमान भासाओं की लिपियां तमाम लिपियां इसी लिपी से निकली हैं इसी धम लिपी से निकली हैं इसलिए मैं इस लिपी को मदर स्क्रिप्ट कहता हूं मा कहता हूं भारती लिपियों की मा है जननी है आईए दोस्तों हम इस लिपी को पड़ते हैं धम्ल लिपी बढ़ माला आ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, आई, ओ, आउ, अं, का, खा, गा, घा, इंगा चा, छा, जा, जा, इ, आ, ता, ठा, डा, धा, रा पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, सा, हा, रा धम्ल लिपी में समराटसो के अभीलेकों में केबल सरोता वाला साथ अधिकांस का प्रयोग किया गया है सीटी वाला साथ और शटकॉल वाल इशाय का प्रयोग ना के बरावर मिलता है अर्था आर्थ सा मूलता सरोता वाला साथ प्रयोग होता था ये दोनों दालाप्यशा और मूर्धन ने साथ दोनों बाद में संसकारत किये गए हैं इसी प्रकार ध्मलिपी में आठ सवर है ये आई और रऊ बाद में संसकारत कि हुए हैं इसलिए यह सवरोप्य संख्या आई और रऊ को मुलाकर दस हो जाती है अंग प्राकर्तिक या पाली में इसे बेंजन में गिना जाता है जबकि हिंदी या भारुपी वासा परिवाई में इसको अनुसवर गिना जाता है इसलिए अनुसवर को भी मिला कर यहाँ पर 11 सौर और एक निभिता मिला कर 11 अक्छर होती है इसलिए ग्यारा खड़ी इस धमलिपी में हमने बनाई है अब ग्यारा खड़ी या मात्रा इस प्रकार लगाई जाएंगी मैंने यहाँ पर ग्यारा सर्किल बनाए हुए सर्किल को आप एक लेटर से पैचान सकते हैं इससे आप ठा मान सकते हैं इसको सिर्फ हम मात्रा लगाने का तरीका किस प्रकार है वह हम जानेंगे देखिए दोस्तों का नीचे का है पहले मात्रा पढ़ते हैं इस प्रकार यह मात्रा हमें उपर लगाई है उ और बढ़ों के मात्रा नीचे हैं अक्छर के और सेस मात्रा अक्छर के उपर लगाई जाती है इस प्रकार हम अब एक बेंजल लेंगे बेंजल में मात्रा इस प्रकार लगाई जाएंगी देखिए दोस्तों का में उपर मात्रा लगाई गई है की की में उपर एक छोटी मात्रा बड़ी की में बड़ी की की मात्रा का छोटाओ की मात्रा कू का बड़ाओ की मात्रा कू का एकी मात्रा के का आई की मात्रा कै इस प्रकार आप ग्यारा खड़ी में मात्रा किस प्रकार लगाई जाएंगी आप यहाँ पर गिये गए इस छोटे से चाड़ से आसानी से सीख सकते हैं धंब लिपी के लिए सीखने के लिए इतनी सावक्री परयाप्थ है इस प्रकार का की जगए आप दूसरा पेंजन भी लिख सकते हैं मात्रा चड़ाने का तरीका यही रहेगा केवल जो सम्राटसों की अभीले को मैं हमें एक चीज़ोर देखने को मिलती है जो अक्षर नीचे गोलाए लिए हुए खत्म होते हैं गोलाए लिए हुए हैं जैसे था है था है टा भी है इस प्रकार और भी अक्षर है बाज नीचे गोलाए लिए खत्म हो रहा है वहाँ पर एल नुमा उ की मात्रा है या उ की मात्रा न लगाकर एक सीधा नीचे डंडी भी खीच सकते हैं जो उ की मात्रा या जो डंडी खीची तो बड़ों की मात्रा को प्रदशित करता है या आप एल नुमा भी मात्रा लगा सकते हैं जनरली समराठ असो के अभीले को मैं इस परकार मात्रा लगाई गई है इसलिए मैंने आपको परकार बताया है दोस्तो इसको आप बड़े आराम से सीख सकते हैं बहुती सहज, बहुती सरल और बहुती बैग्यानिक लिपी है इस लिपी को सीखने के लिए आप मुस्किलते दस से पंदर दिन इसको बार बार प्रैक्टिस करें इसको प्रैक्टिस करने को बार इसकी स्वार प्रैक्टिस करते समय स्वार बेंजन मात्रा चड़ाने का तरीका और ग्यारा कडिकीस की प्रैक्टिस करिए स्वावावे गरूप से आप पंदर दन में लिपी लिखने लगेंगे धम लिपी से आप पूरी तरह से पर्चिन हो जाएंगे बुद्धम सर्नं गच्चामी धम्मं सर्नं गच्चामी जंगं सर्नं गच्चामी भूर्दम सर्नं गच्चामी धम्मं सर्नं गच्चामी जंगं सर्नं गुदं सर्णं गच्छामी दम्मं सर्णं गच्छामी संगं सर्णं गच्छामी पाना थी पाता गच्छामी दम्मं सक्छामी दम्मं स्थिए पाता गच्छामी धाम्मन शरनं गच्छामे संखन शरनं गच्छामे धाम्मन शरनं गच्छामे धाम्मन शरनं गच्छामे संखन शरनं गच्छामे धाम्मन शरनं गच्छामे धाम्मन शरनं गच्छामे